नमस्कार दोस्तों, आप सबको स्वागत है हमारे YouTube channel Free Computer Tricks में। तो आज इस वीडियो में हम सीखेंगे दोस्तों JIO POS plus की MNP procedure के बारे में। तो पूरी जानकारी के लिए कृपया वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं हूं पार्थ आपके साथ। हाँ तो दोस्तों, आपके फ़ोन में Jio POS plus application open करें और आपका यूज़र आईडी पासवर्ड देके वहाँ पे लॉगिन करें दोस्तों। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे लेफ्ट साइड टॉप कॉर्नर पे आप देख सकते हैं तीन छोटा छोटा लाइन दिखाई देंगे दोस्तों आपको। वो लाइन के ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जियो डिजिटल KYC सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे आप सिलेक्ट ऑर्डर टाइप में मोबिलिटी सिलेक्ट करें और डन के ऊपर क्लिक करें। और उसके बाद आप डिजिटल KYC आधार सिलेक्ट कर सकते हैं अगर कस्टमर के पास आधार कार्ड है तो, नहीं तो आप डिजिटल KYC नॉन आधार भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे फ़िलहाल हम डिजिटल KYC आधार सिलेक्ट करेंगे दोस्तों। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप क्यूआर कोड जो है स्कैन करें, आधार कार्ड की जो क्यूआर कोड है। तो कभी-कभी क्या होता है दोस्तों, क्यूआर कोड स्कैन करने पर कुछ एरर मैसेज आता है, जैसे कि हमारे केस में देख सकते हैं यहाँ पे क्यूआर is not scannable. तो आप मैनुअली भी एंटर कर सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, डिजिटल KYC नॉन आधार पर क्लिक करना है। सिलेक्ट POI जहाँ पे लिखा है वहाँ पे आप आधार कार्ड भी चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आधार चूज़ करें, जैसे कि कस्टमर के पास आधार कार्ड है तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट नंबर के जगह पर आप आधार कार्ड का नंबर दे दें दोस्तों। तो यहाँ पे बारह अंकों वाला आधार नंबर डालें, डॉक्यूमेंट नंबर जहाँ पे लिखा है, और उसके बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करें। और यहाँ पे आपका जो आधार कार्ड है दोस्तों उसका फ्रंट और बैक का फ़ोटो लेना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप फ्रंट का फ़ोटो ले लें। यहाँ पे देखिए capture front view, capture back view. तो सबसे पहले आप फ्रंट व्यू का फ़ोटो लें और उसके बाद आप बैक व्यू का फ़ोटो ले सकते हैं। तो फ़ोटो जो है दोस्तों क्लैरिटी होना चाहिए। अगर फ़ोटो क्लैरिटी नहीं आ रहा है तो आपका एक्टिवेशन प्रोसेस जो है, MNP प्रोसेस जो है वो फेल्ड हो सकता है। तो यहाँ पे अच्छे तरीके से आपका फ़ोटो जो है, डॉक्यूमेंट की फ़ोटो जो है वो ले लें। फ़ोटो लेने के बाद यहाँ पे आप प्रीव्यू भी देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करें और यहाँ पे select POA proof of address, तो वो सेम रहने दीजिए दोस्तों। नेक्स्ट के ऊपर फिर से नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करें और यहाँ पे कैप्चर कस्टमर फ़ोटो, कस्टमर का फ़ोटो जो है यहाँ पे लेना है आपको। प्लस मार्क के ऊपर क्लिक करें और कस्टमर की लाइव फ़ोटो जो है यहाँ पे ले लें दोस्तों। कस्टमर की फ़ोटो भी क्लियर होना चाहिए दोस्तों। आप जो भी डॉक्यूमेंट या फिर फ़ोटो यहाँ पे आप खींचते हैं थ्रू कैमरा, वो फ़ोटो और वो डॉक्यूमेंट क्लियर होना चाहिए। तो यहाँ पे कस्टमर का फ़ोटो जो है हम ले चुके हैं। हाँ, तो नेक्स्ट यहाँ पे कैप्चर एजेंट फ़ोटो करना है दोस्तों। आप फ्रंट कैमरा के ज़रिए आपका फ़ोटो ले सकते हैं और उसके बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करें। अभी आपको कस्टमर डिटेल्स यहाँ पे फिलअप करना है दोस्तों।
तो यहाँ पे कस्टमर नेम डालें। कस्टमर नाम डालने के बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालना है आपको। उसके बाद जेंडर सेलेक्ट करना है। उसके बाद फादर नेम डालें और यहाँ पे mobile number used for customer signature, यहाँ पे कस्टमर की अल्टरनेट मोबाइल नंबर डालें दोस्तों। और रिलेशन टाइप में आप सेल्फ चूज कर सकते हैं, तो अल्टरनेट मोबाइल नंबर जो है वो ऑटोमेटिक आ जाएगा यहाँ पे सेम नंबर। तो नेक्स्ट यहाँ पे नीचे आपको एड्रेस डालना है दोस्तों, village name, landmark, post, pin code, state, village and city, district, ये सारे डिटेल्स यहाँ पे आपको डालना है। तो अभी थोड़ा नीचे जाएं और उसके बाद यहाँ पे देखिए अदर मोबाइल कनेक्शंस, यहाँ पे येस के ऊपर सेलेक्ट करें और यहाँ पे ऐड करें दोस्तों। जैसे कि वो मोबाइल नंबर जो हम दिए थे वो एयरटेल का था, तो यहाँ पे ऑटोमेटिक एयरटेल आपको सिलेक्ट करना है और ऐड में क्लिक करना है और उसके बाद ओके पे क्लिक करना है। और नेक्स्ट यहाँ पे आपको करना क्या है, कस्टमर रिसीव्ड ओटीपी, वो बॉक्स जो है सिलेक्ट करना है। उसके बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। हाँ, तो नेक्स्ट यहाँ पे आपको करना है क्या दोस्तों, एमएनपी चूज़ करना है, तो सिलेक्ट करें एमएनपी और उसके बाद यहाँ पे आपको एमएनपी डिटेल्स पूछा जाएगा। एमएनपी डिटेल्स में यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर यानी कि एमएनपी मोबाइल नंबर, जिस मोबाइल नंबर को आपको पोर्टिंग करना है टू जियो, वो मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करें। और उसके बाद उसी मोबाइल नंबर पे, एमएनपी मोबाइल नंबर पे एक यूपीसी कोड आया होगा दोस्तों, यहाँ पे यूपीसी कोड एंटर करें। तो यहाँ पे आप पूछ सकते हैं अगर आप नए हैं तो आप यूपीसी कोड कैसे पा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम जान लेते हैं आप यूपीसी कोड कैसे पा सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी मोबाइल नंबर को आपको पोर्टिंग करना है उसी मोबाइल पे जाना है और वहाँ पे मैसेज टाइप करना है P O R T capital letter में P O R T space वो मोबाइल नंबर देना है। उसके बाद इसको सेंड कर देना है दोस्तों वन नाइन डबल ज़ीरो। तो बाद में आपको एक रिप्लाई आ जाएगा दोस्तों विथ यूपीसी कोड, तो वो यूपीसी कोड यहाँ पे आपको एंटर करना है। और उसके बाद यूपीसी जनरेशन डेट, यहाँ पे जिस डेट में आप वो मैसेज भेजे थे वो डेट यहाँ पे आपको एंटर करना है दोस्तों। और नीचे आपको सिलेक्ट करना है सर्विस प्रोवाइडर नेम। जैसे कि हमारे केस में एयरटेल सिम था तो हम भारती एयरटेल जीएसएम सेलेक्ट करेंगे, प्रीपेड रहने दें और सेव के ऊपर क्लिक करें। और यहाँ पे सिलेक्ट प्रोडक्ट करना है दोस्तों प्रीपेड, और यहाँ पे आप प्रीपेड प्लान जो है यानी कि एमएनपी प्लान यहाँ पे चूज करना है दोस्तों। तो फिलहाल यहाँ पे 399 का प्लान हम चूज करेंगे, एमएनपी 399। और यहाँ पे रेफरेंस नंबर आपको पूछा जाएगा दोस्तों, यहाँ पे सिंपली आपको एंटर करना है one two three four five और ओके ओके के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे ओके पे क्लिक करें। तो नेक्स्ट यहाँ पे आपको आई सी सी I D डालना है दोस्तों। तो इजीली आप राइट साइड में जो स्कैनिंग का बटन दिख रहा है वहाँ पे टाइप करें। टाइप करने के बाद आपका सिम का जो क्यूआर कोड है वो दिखाएं दोस्तों कैमरा में, और यहाँ पे I C C I D code जो है ऑटोमेटिक यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करें तो कस्टमर डिटेल्स यहाँ पे आपके स्क्रीन पर दिखाई देगा दोस्तों। वो डिटेल्स यहाँ पे वेरीफाई करें। वेरीफाई करने के बाद थोड़ा नीचे स्क्रॉल करें और यहाँ पे आपको एक बॉक्स मिल जाएगा डिटेल्स वेरीफाइड बाय कस्टमर, उस बॉक्स को सिलेक्ट करें। सिलेक्ट करने के बाद प्रोसीड के ऊपर क्लिक करें। तो नेक्स्ट यहाँ पे आपको customer and agent OTP validation करना है दोस्तों। तो सबसे पहले यहाँ पे कस्टमर ओटीपी, कस्टमर की जो अल्टरनेट मोबाइल नंबर है वहाँ पे एक ओटीपी गया होगा दोस्तों, वो ओटीपी यहाँ पे आप डालें और उसके बाद I have read the customer consent उसको सिलेक्ट करें और नेक्स्ट ओके पर क्लिक करें। नेक्स्ट आपको यहाँ पे एजेंट ओटीपी डालना है दोस्तों। तो आपके फ़ोन में एक ओटीपी आया होगा, वो ओटीपी यहाँ पे आप एंटर करें और same I have read the agent consent select करना है और ओके के ऊपर क्लिक करना है। अगर आपको ओटीपी नहीं पहुंचा है तो आप रीसेंड ओटीपी का ऑप्शन जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पे आपको last five digit of the ICC ID of SIM given to customer, ICC ID की लास्ट पाँच नंबर यहाँ पे डालना है दोस्तों। पाँच नंबर मतलब आपको आईसीडी आईसीसी आईडी की एक नंबर, लास्ट का एक नंबर छोड़ के बाकी पाँच नंबर यहाँ पे आपको डाल देना है और उसके बाद वैलिडेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद ओटीपी वैलिडेशन सक्सेसफुल आ जाएगा। और नेक्स्ट यहाँ पे आपको करना क्या है दोस्तों, प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आप वो फॉर्म देख सकते हैं, आपका जो डिजिटल केवाईसी है आपके स्क्रीन पर डिस्प्ले हो जाएगा दोस्तों। सिंपली आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे बैक में जाना है, बैक बटन क्लिक करना है और नेक्स्ट जो है आपका केवाईसी पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड होने लगा दोस्तों। आपका इमेज, आपका ई केवाईसी कैफ, वो सारे अपलोड होने लगेंगे। अपलोड होने के बाद यहाँ पे देखिए अपलोड प्रोसेस हो रहा है, एक एक अपलोड होने के बाद यहाँ पे आपको रिचार्ज पेज दिखाई देगा दोस्तों। यहाँ पे आपको रिचार्ज करना है तो थ्री नाइन्टी नाइन का यहाँ पे रिचार्ज कर लें। तो यहाँ पे देखिए आपका ऑर्डर जो है सक्सेसफुली सबमिटेड हो गया दोस्तों, यानी कि आपका एमएनपी प्रोसेस जो है आप सक्सेसफुली कंप्लीट कर चुके हैं। तो दोस्तों ये था एक कंप्लीट जानकारी आप कैसे JIO POS plus में एमएनपी का जो प्रोसीड्योर है उसको कंप्लीट कर सकते हो। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और दूसरे के साथ शेयर भी करें। अगर आपको इस वीडियो रिलेटेड कुछ डाउट है तो मुझे कमेंट्स के जरिए ज़रूर पूछिएगा दोस्तों। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इस तरह का नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। जय हिंद दोस्तों।